हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहें हमारे साथ, सब्सक्राइब करें तिलक प्राथना की खुश्पू, साइकल प्योर अगरबतीर माता, मैं तो किवल इतना ही जानता हूँ, कि भगवान के निकट, जाती पाती, ज्ञान, धर्म, कुल, गोड़ो और चतुराई का कोई मोल नहीं होता वो तो किवल भक्ती के नाते को ही सच्चा नाता मानते हैं फिर आप तो स्वयम परमसिद्ध और भक्ती के पराकाष्ठा हैं, मैं आपको क्या ज्ञान दे सकता हूँ हे राम, मुझे नीज कुल में उत्पन, ये शरीर छोड़ने के आज्या देने से पहले, मुझे भक्ती का ज्ञान प्रदान कर प्रभू माता, मैंने गुरु जोनों से जो नवदा भक्ती की माहिमा सुनी है, पही अपने हृदय से कहता हूँ, आप भी हृदय से ही धारण केजिए नवदा भक्ती कहूं तो ही पाहिं, सावधान सुन धर मन माहिं प्रथम भक्ती संतन कर संगा, दूसरी रत प्रभ कथा प्रसंगा ुषरा, मिरे रा, मेरे रा, मेरे बान प्रथम आप्रागा कौन है आप हम माता शबरी के पास जाना चाहते हैं आप क्रपया हमें इनकी कुटिया तक पहुंचा देंगी माता सबरी के पास लेकिन आप है कौन मैं राम और यह मेरा छोटा भाई लक्षमन लक्षमन आप आगे प्रभू आप आगे सबरी की कुटिया में बेच्छडवतिया आपको पैचान नहीं बाई प्रभू मुझे शमा कर दो प्रभू प्रभू मुझे शमा कर देना प्रभू मैं जड़ मत्या आपको पैचान नहीं पाई यह दया निखा दयालू है आप दयालू है मुझे शमा कर देना प्रभू मेर प्रभू आई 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 मेर प्रभू आई प्रभू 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 आई प्रभू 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 आई आपके चरह करनों करमसे आज मेरे कुटिया पवित्र हो गए मेराजी मेराजी मैराजी मेराजी मेराजी मेराजी经常 मैं आपको चरण बखारती हूँ नहीं नहीं माता अब इसकी कोई आविश्यक्ता नहीं तुम्हारे इस नहीं बरे अश्रूओं से मैं पहले ही पवित्र हो गया प्रभू, आपको भूक लेगी होगी ना हाँ मैं पल लेकर आती हूँ, पल लेकर आती हूँ, अभी लाही बर्सों से प्रती दिन आपके लिए मैं मीठे मीठे बेड़ लेकर आते हूं बर्भू बर्सों से खाईए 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 बर्भू बहुत मीठे हैं मैंने चकचक कर रखे हैं का ये प्रूपू का ये प्रूपू का ये प्रूपू का ये खाईए बहुत वाह अच्छे है ना मीठे है इनकी प्रशंचा के लिए शब्द नहीं है मेरे पास इतने वर्षों बाद ऐसा लगा जैसे माता कोशल्या अपने हाथ से खिला रही हो लक्षमन ऐसे मीठे फल तो भगवान को वैकुंट लोक में भी नहीं मिल सकते हैं यह सब मेरे परम गुरु महमुनी मतंग की शक्ति का प्रभाव है उनके तफोबल के प्रभाव से इस मतंग मन में फूल कभी नहीं मुर्चा थे फल सदेव ताजर रहते हैं इस आश्रम के चारों ओर समस्त प्राणी अपनी इंसावरती छोड़ देते हैं परम गुरु जहां बैठते थे उनके चण्णों में वनके सी और आश्रम की गाय बक्रियां एक साथ पानी पीती थी उनको परलोक सिधारे वर्सों बीत गए परंतु जिस्वेदी पर बैठकर वो यक्य किया करती थी उसमें अभी तक एक तेज एक प्रकाश की आबाद छलगती रहती है कितना पवित्र होगा वो इस्थान और कितनी भागिशाली है आप जो ऐसे परमगुरु की सेवा करने का पुन्य प्राप्त हुआ उसी सेवा का पुन्य फल है जो आपके दर्शन हुए है प्राप शाक्षात भगवान का दर्शन करके मेरे कई जन्मों के पुन्य फलिबूत हो गए है जब आपके चुत्रकूट पहुंचने का समाचार मिला उन्हीं दिनों गुरुदेव आश्रम के समस्त मुन्यों को लेकर दिव्य विमानों में बैठकर अपने थाम को चले गए मुझे में भक्ति भाव की प्रधानता देखकर उन्होंने विशेश क्रपा के कारण मुझे इसी कुटिया में रहने का आदेश देकर कहा कि एक दिन सिरी राम लक्समन के साथ इस आश्रम में आकर तुमारे अथिति बनेंगे उनके दर्शन मात्र से तुम अपनी भक्ति का चरम फल प्राप्त करोगी इसके पश्चात तुम हमारे पास आ जाना उन्हें हमारे आने का ज्ञान था हाँ प्रभू उन्होंने कहा था कि सिरी राम अपनी भार्या की खोज में यहां आएंगे तुम उन्हें महाबली सुग्रीव तक पहुंचाने का मारक बताकर कहना कि वह सुग्रीव से मित्रता करके रावन पर अवश्य विजय पाएंगे और सीता सहित आनन पुर्वक अयोध्या जाएंगे यह भावी निश्चित है प्रभू आपसे दनु नाम के गंधर में जो कुछ कहा है मैं उसका समर्थन करती हूं आपने यह समाचार सुना कर जैसे अपने परम गुरु का आशिरवाद मुझ तक पहुंचा दिया है अब क्रपा करके यह बताईए कि हम महाबली सुग्री तक कैसे पहुंचें आप अंजान की भाती पूछते हैं प्रभू तो बताते हूं यहां से आगे जाने पर आपको पंपासुर नाम का एक सुन्दर सरोवर मिलेगा उसके दक्षिन तटकी ओर रिश्यमुक और मल्यादरी नाम की दो पर्वत सिखर दिखाई देंगे सुग्रीव अपने चार मंत्रियों सही वहीं रहते हैं जिन में हनमान नाम का आपका एक चिर्परचित भक्त भी है प्रभू उनके सयोग से सुग्रीव से भेंट होने पर आपके द्वारा सुग्रीव का एक अविष्ठ कार्य भी पूर्ण होगा आपके इस आश्वासन को मैं आपका आशीरवाद मानता हूं माता अब यदि आप हम पर कृपा करें तो आपके परम पूझनिये गुरु जहां पर तपस्या करते रहे हैं उस पवित्र स्थान के भी दर्शन करा दें तो हमारा जीवन धन्य हो जाए अवश्या आप वो इस्थान देखेंगे प्रफू मेरे गुरु का इस्थान देखने योग्या है आए वो इस्थान दर्शन करने योग्या है पधारिये पधारिये आए देखो लक्ष्मिन जब एक मनुष्य स्वार्थ की सीमा को लांक कर परमार्थ की स्थान देखो लक्ष्मिन जब एक मनुष्य इसकी भूमी में तबस्या करता है तो उसकी शक्ति में कितना तेज होता है इन रिशी ने हिंसा के प्रदेश में जो आहिंसा और धर्म की जोती जलाई थी उसका प्रिकाश इतने वर्षों में भी खीन नहीं हुआ महमुनी, आप जहां भी हों, हमें आशिरवात दीजे कि हम कर्तव्य और परमार्त के पत पर द्रड़ विश्वास के साथ आगे बढ़ें माता, ऐसा लगता है, जैसे आपने हमें अपने गुरु के साक्षा दर्शन करा दी है आपका धन्यवाद शब्दों में नहीं हो सकता, अब हमें जाने के आज्या दीजे आज्या तो उससे पहले आपको मुझे देनी होगी राग्वेंद्र और उससे भी पहले अपनी भक्ती और उसका ज्ञान मुझे देना होगा माता, मैं तो किवल इतना ही जानता हूँ कि भगवान के निकट, जाती पाती, ज्ञान, धर्म, कुल, गोड़ो और चतुराई का कोई मोल नहीं होता वो तो किवल भक्ती के नाते को ही सच्चा नाता मानते हैं फिर आप तो स्वयम परमसिद्ध और भक्ती के पराकाष्ठा हैं मैं आपको क्या ज्ञान दे सकता हूँ नहीं प्रभू, मेरे गुरुजी का यही आदेश था कि मैं आपके स्रीचन्नों की सेवा से भक्ती और आपके मुखार बिन से भक्ती का ज्ञान पाऊँ हे राम, मुझे नीज कुल में उत्पन यह शरीर छोड़ने के आज्या देने से पहले मुझे भक्ती का ज्ञान प्रधान कर प्रभू माता, मैंने गुरुजोनों से जो नवदा भक्ती की माहिमा सुनी है पही अपने हृदय से कहता हूँ, आप भी हृदय से ही धारण केजिए नवदा भक्ती कहँ तो ही पाहिं, सावधान सुन धर मन माहिं प्रथम भक्ती संतन कर संगा, दूसरी रत प्रभु कथा प्रसंगा गुर्पद पंकज सेवा, तीसरी भक्त यमान चोथी भगती प्रभु गुन गन, करै कपट तजगान मंत्र जाप प्रभु द्रड विश्वासा, पंचम भजन सोबेद प्रकासा छट दमसील बिरत बहु कर्मा, निरत निरंतर सज्जन धर्मा सात मसम हर भय नग देखा, हर ते संत अधिक कर लेखा आठ मज था लाभ संतोशा, सपने हुन नहीं देखाई पर दोशा नवम सरल सब सन चल हीना, भरी भरोस यह रशन दीना नमधा भकत सबर कहतेने, सादर सबर सिसधर लेने आपने दीन जानकर जो इस सेवी का परक्रपा की है, वह सदा बनाए रखना ऐसी दया करना कि मेरा ची तिन स्री चर्नों से गवी विमुख न हो अब मुझे अपने गूर्दें के सार्थ चाने कि आख्या दीजिए प्रफू गूर्दें के पास चाने कि आख्या दीजिए प्रफू माता, आपका मार्ग भक्ति की जियोती से प्रकाश्मान हो.